Hello everyone, so I am back with my another lecture, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं the 100 MCQ series on the political and the physical division of India का पार्ट नंबर 1। आप सभी को जैसे मैं पहले ही बता चुका हूं कि अब मेरे एंड से यही कोशिश रहेगी कि आप तक 100 MCQ सीरीज पहुंचाई जाए, हर एक ईच एंड एवरी टॉपिक के ऊपर आप तक पहुंचाई जाए। तो लास्ट नाइट ही आप सभी को बता दूं, हमने अभी अपना topic that is environment, ecology and biodiversity को कंप्लीट किया, उसके ऊपर 5 पार्ट आपको प्रोवाइड कर दिए, 100 MCQ आपको प्रोवाइड कर दिए हैं और साथ में उसकी पीडीएफ भी आपको TELEGRAM पे प्रोवाइड कर दिया। तो जिन्होंने अभी तक वो TELEGRAM से हमारी वो पीडीएफ नहीं डाउनलोड की वो कर सकते हैं, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइडेड है या आप सर्च कर सकते हो I.G. CLASSES, उधर आपको वो पीडीएफ मिल जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट। देखो बात रही लेक्चर्स की, लेक्चर्स मैंने आपको बता दिए हैं, अराउंड 80% हमने सिलेबस कंप्लीट कर लिया हुआ, फ्री ऑफ कॉस्ट इधर लेक्चर्स बने हुए हैं वो हमने कंप्लीट कर लिया। अब मैंने आपको बताया था कि आप तक मैक्सिमम टू मैक्सिमम MCQ पहुंचाने का मेरा मेन टारगेट रहेगा, मेन मकसद रहेगा, ताकि आपकी प्रिपरेशन हाई लेवल की हो सके। तो अब बात करते हैं आज का जो टॉपिक है that is political and physical division of India. इसमें मैंने वर्ल्ड सेक्शन नहीं डाला, वर्ल्ड ज्योग्राफी के ऊपर मैंने आपको लेक्चर्स प्रोवाइड किए हुए हैं, हर एक कॉन्टिनेंट हमने पढ़ा था, लेकिन इसकी जो 100 MCQ सीरीज होगी वर्ल्ड ज्योग्राफी की वो अलग रहेगी। इंडिया की पॉलिटिकल एंड फिजिकल डिवीजन अलग है और वर्ल्ड की जो हम पढ़ेंगे पॉलिटिकल एंड फिजिकल डिवीजन उसके ऊपर अलग करेंगे, क्योंकि दोनों बहुत ही बड़े टॉपिक अपने में हैं। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज का क्वेश्चन नंबर 1 क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है from the point of view of geology which of the following physiographic division of India is considered to the to be the most unstable zone. हमने पढ़ा हुआ है कि इंडिया की हमने फिजियोग्राफी को 6 पार्ट्स में बांटा था। पहले हमने ऊपर हिमालयस को किया था, फिर प्लेट्यूज आपके आगे थे, हमारे दैट इज योर डेजर्ट्स आगे थे, आइलैंड्स आगे थे, पेनिनसुलर एरिया आ गया था, नॉर्दर्न प्लेन्स आगे थे। ठीक है, हमने इन पार्ट्स में इन्हें बांटा था। अब बोलते हैं इसमें से सबसे अनस्टेबल जोन कौन सा है, अनस्टेबल जोन। ठीक है, क्वेश्चन इन्होंने थोड़ा सा बस क्या किया, एक्सपेंड किया, लेकिन अगर आपको तो बोल जाए the most unstable zone of Indian geography, वो भी सेम ही आंसर है उसका। ठीक है, एग्जामिनर आपके साथ ऐसे ही खेलता है, क्वेश्चन थोड़ा सा ना घुमा फिरा देता है, लेकिन आंसर सिंपल सा होता है। तो अनस्टेबल जोन है that is your the Himalayas mountain. आपने याद रखना है, अभी आपको जेकेएस के एग्जाम में भी आया था, आप सभी को याद होगा कि हिमालयस की थोड़ी सी हाइट बढ़ गई है just because of they are unstable, ये स्टेबल नहीं है, तो हिमालय माउंटेन इसका आंसर आ जाता है। ठीक है, माउंट एवरेस्ट की बात थी वो 0.86 सेंटीमीटर। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की, which of the following has not been a factor in the creation and modification of India's relief feature. अगर इंडिया के रिलीफ फीचर की बात करें, फिजियोग्राफी का क्वेश्चन आ गया, ठीक है, तो आ, उसमें कौन सा फैक्टर, नीचे ऑप्शन देखिए, ऑप्शन में से ऐसा कौन सा फैक्टर है जो उसमें कंट्रीब्यूट नहीं करेगा। बोलता है geological formation, population density, weathering, erosion and deposition. देखो आपने इन सभी के बारे में सुना होगा, लेकिन साथ में आपको ये भी पता होगा पॉपुलेशन डेंसिटी क्या है, एक स्क्वायर किलोमीटर में कितनी पॉपुलेशन रहती है, तो उसमें फिजियोग्राफी का क्या कहा, उससे कोई लेना देना नहीं है। तो इसका आंसर क्या रहेगा, बी ऑप्शन, सेकंड क्वेश्चन का बी ऑप्शन रहेगा पॉपुलेशन डेंसिटी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की, which of the following physical division of India has the oldest land mass. ठीक है, ओल्डेस्ट की बात हो रही है। अब देखो मैं तो ओल्डेस्ट बता रहा हूं, आपके लिए होमवर्क है यंगेस्ट। आपने बताना है यंगेस्ट फिजिकल फीचर कौन सा है इंडिया का। क्या वो आपका नॉर्दर्न प्लेन है, क्या वो आपका हिमालयाज है, क्या वो आपके डेजर्ट्स हैं? तो वो मैंने आपको लेक्चर्स में बताया हुआ है, आपने जल्दी से कमेंट सेक्शन में वो बताना है। इधर मैं आपको बस और बस ओल्डेस्ट बताने वाला हूं। तो थर्ड का आंसर आ जाता है that is your peninsular plateau, that are the oldest. ठीक है, पेनिनसुलर प्लेट्यू क्या है, हमारे ओल्डेस्ट लैंड मास है Physical division of India में। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की, the Himalayan uplift out of the Tethys sea and the subsidence of northern flank of the Peninsular Plateau resulted in the formation of large basin. Which of the following physical division of India was formed due to the filling up of his depression? देखो ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन लास्ट लाइन ही बस इसमें पढ़ने की जरूरत है। ऐसा कौन सा है Physical डिवीजन है जो form due to the filling of filling up this depression. Depression मतलब जो uh, पहाड़ बने हमारे हिमालय के, तो नीचे जो डिप्रेशन बना उसे फिलअप करने के लिए उस रीजन को क्या बोलते हैं, उस आप कह सकते हैं Physical डिवीजन को क्या कहते हैं। मैंने आपको याद होगा, मैंने आपको प्रॉपरली बताया था कि जो हिमालय थी, हिमालय की फॉर्मेशन कैसे हुई थी। गोंडवाना लैंड थी एक, उधर से ब्रोक हुआ प्लेस, तो फिर आगे जाके यूरेशियन प्लेट के साथ जब टकराया, जब दो आपकी लैंड मास थे, एक ये लैंड मास था, एक ये लैंड मास था, जब ये दोनों आपस में टकराए, इसके बीच में था तीतसी, ठीक है, तीतसी था। इधर जितना भी मलबा था वो ऊपर की ओर आ गया और वो हमारे कहलाए हिमालयास। वो मैंने उधर कंप्लीट आपको सिस्टमेटिक वे में उधर बताया हुआ हिमालयस में, अगर आपने उधर प्रॉपरली बताया हुआ है तो ठीक है। अब बात होती है कि इधर से जब डिप्रेशन हुआ तो उसको कवर अप करने के लिए कौन उस एरिया को क्या बोला गया, उस Physical डिवीजन को क्या बोला गया, that is your northern plains. तो फोर्थ का आंसर क्या रहेगा, बी ऑप्शन, नॉर्दर्न प्लेन्स उसको बोला जाता है। Fifth question, the longitudinal valley lying between the Lesser Himalayas and Shivaliks are known as. वो लॉन्गिट्यूडनल वैली जो लेसर हिमालयस और शिवालिक्स के बीच में है, ठीक है, अगर बात करें ये लेसर हिमालयस, ये आपके शिवालिक्स, इनके बीच में अगर कोई ऐसे लॉन्गिट्यूडनल लंबी लंबी वैलीज है, इधर लोग रहते हैं, तो उस वैली को क्या नाम दिया गया है, दैट इज योर दून्स। इसकी एग्जांपल आपकी आ जाती है देहरादून, ठीक है, Dehradun is also a longitudinal valley between Lesser Himalayas and Shivaliks.
Six question, the highest peak of the Himalaya in India is in. देखो मैंने इसमें ना ये एक ही क्वेश्चन ऐसा डाला है, और कोई होता है ना वो क्या करता, पहला डालता question highest peak of India, highest peak, highest Himalayan peak in India, highest peak in the world, और उसके 20 क्वेश्चन ऐसे करते। देखो मेरा ये टारगेट नहीं होता, मेरा यही टारगेट होता है आप तक नॉलेज पहुंचाई जाए। इसी क्वेश्चन में हम तीन क्वेश्चन आपको मैं क्लियर करा दूंगा। मेरे कहने का मतलब है the highest peak of the Himalaya India में, ठीक है, इंडिया का हिमालय की हाईएस्ट पीक, तो that is in Sikkim, that is in Sikkim. Sikkim में कौन सी? कंचनजंगा, ये आपको मैंने बताया था। अब अगर बात करूं हिमालय, अगर ये वर्ड यूज नहीं होता तो आपका ऐसी हाईएस्ट पीक कौन सी इंडिया में? That is your K two, ठीक है, पी, पीओके में है, लेकिन ये काराकोरम रेंज में आते हैं, ये हिमालयन रेंज में नहीं आते, ये चीज आपने याद रखनी है। अगर उधर लिखा होगा हिमालय रेंज तो हमारा Kanchenjunga, that is in Sikkim. अगर आपका ओवरऑल पीक बोला होगा that is your K two. अगर आपका वर्ल्ड की बात होगी तो वो तो आप सभी को होता है माउंट एवरेस्ट, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने डाला था, इसी में हमने चार पांच क्वेश्चन कवर अप कर लिए, यही मेरा मेन टारगेट होता है। चाहे हम हंड्रेड MCQ करेंगे लेकिन नॉलेज आपको पांच सौ MCQ की देके भेजूंगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की, ठीक है, सॉरी हाँ सेवन की। सेवन की बात होती है out of four southern states, ठीक है, नीचे चार सदर्न स्टेट्स आपको दिख रही है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, आपकी Kerala and Tamil Nadu, which shares boundary with the maximum number of Indian state. चलो इसमें पहले मैं आपको मैप दिखाता हूं, उधर से आपको क्लियर हो जाएगा। अब ये रहा इंडियन मैप, आप देख सकते हो, ठीक है, नीचे हमें ये चार स्टेट की बात हुई थी, तो वो कह रहा है ऐसी इन चारों स्टेट में सबसे मैक्सिमम किसने कौन सी स्टेट के साथ बाउंड्री शेयर की है। आप देख सकते हो इधर केरल की अगर बात करें, केरल बेचारा एक और दो के साथ ही मीट कर रहा है, और कोई तो नहीं मीट कर रहा, तो केरल तो पहले ही कैंसिल कर दो। दूसरा तमिलनाडु की बात करते हैं, एक दो तीन, तीन के साथ मीट कर रहा था तो तमिलनाडु भी कैंसिल कर दो। बचते हैं आंध्र प्रदेश और कर्नाटका। बात करते हैं आंध्र प्रदेश का बॉर्डर किसके साथ, कितनों के साथ कनेक्ट हो रहा है, तो आंध्र प्रदेश की बात करें एक दो तीन चार पांच, पांच स्टेट के साथ हो रहा है आंध्र प्रदेश का, फाइव स्टेट्स के साथ कनेक्ट हो रहा है। अगर बात करें कर्नाटका की, एक दो तीन चार, ठीक है, पांच छह, ठीक है, एक दो तीन चार पांच छह, सही गिनती की है? हाँ जी सर सही की। तो कर्नाटका सबसे ज्यादा है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? कर्नाटका ओनली, ठीक है। तो सेवेंथ का answer is your B option.
आगे बढ़ते हैं एट्थ क्वेश्चन की ओर। Through which one of the following Indian state the Tropic of Cancer does not pass. मैंने आपको इसकी ट्रिक बताई थी, और भी बहुत ज्यादा इसकी ट्रिक है जो आपको अच्छी लगती है आप वो पकड़ सकते हो, आपको जिस चैनल की अच्छी लगती है। बात करते हैं जो ट्रिक की, Rahul Gandhi meet chief justice with the Modi. ठीक है, थोड़ी सी हँसी मजाक भी चलना चाहिए और अपने आप याद हो जाती है। तो मैंने क्या ट्रिक बनाई है, राहुल गांधी, ठीक है, meet chief justice with the Modi. Rahul Gandhi, R से आपका हो जाएगा राजस्थान, जी से गुजरात, एम से आपका हो जाएगा, अ, मध्य प्रदेश, अ, सी से आपका हो जाएगा छत्तीसगढ़, जे से आपका हो जाएगा ज-, झारखंड, डब्ल्यू से वेस्ट बंगाल, टी से त्रिपुरा और एम से मिजोरम। त्रिपुरा भी हो गया, गुजरात भी हो गया, राजस्थान भी हो गया। तो इसमें कौन सा ऑप्शन नहीं आया है, दैट इज योर मणिपुर। याद रखना मणिपुर नहीं आता, मिजोरम है। इसमें आपको हमेशा डाउट रहता है, तो याद रखना मणिपुर नहीं है जिससे Tropic of Cancer pass on होता है। तो इसका आंसर क्या रहेगा, मणिपुर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की, which of the following arrangement is correct according to the location from north to south. ठीक है, अगर हम बात करें, ये हमारा इंडियन मैप आ जाता है, ठीक है, सॉरी फॉर दैट अगर थोड़ा सा गलत बन जाए, थोड़ा फ्री हैंड ही बन रहा है। ठीक है, अगर इंडिया का ये मैप है तो बात होती है कि नॉर्थ, ये नॉर्थ साउथ साइड होती है, मैंने आपको नॉर्थ साइड एग्जैक्ट बतानी है एक्चुअल में। ठीक है, जो नॉर्थ साइड है ना, तो नॉर्थ साइड से साउथ मतलब ऊपर से नीचे आना है। ऊपर से नीचे अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमारा आ जाता है that is your first one is your Karakoram, सबसे ऊपर टॉप पे के टू मैंने बताया था उसी के ऊपर है। देन लद्दाख आएगा, लद्दाख के बाद ज़ंस्कर आएगा, देन पीर पंजल। ये सीक्वेंस वाइज है, तो 1 2 3 4 is the right one, तो सी ऑप्शन इसका सही रहेगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 10, ये भी ऐसे ही आगे नॉर्थ टू साउथ बताना है, कश्मीर रीजन से मतलब ऊपर से नीचे आना है। ठीक है, ऊपर सबसे पहले हमारा क्या आएगा, दैट इज योर, uh, बात करें, हाँ गिलगिट आ जाएगा, ठीक है, देन आपका, uh, कारगिल आई थिंक, हाँ, uh, 2 3, ठीक है, 2 3 हमें सी ऑप्शन में मिल गया है, मेरे हिसाब से यही आंसर होगा, फिर भी आगे देख लेते हैं। फिर आपका श्रीनगर होता है, देन बनिहाल। जब आप इधर जम्मू से जाते हो तो पहले बनिहाल आपको पास ऑन करना पड़ेगा, तो वो चीज़ आपने याद रखनी है कि बनिहाल पहले आएगा फिर श्रीनगर आएगा, और कारगिल और गिलगिट आपको पता है कि ये आगे जाके लद्दाख रीजन में आ जाते हैं। ठीक है, तो ये आपका आंसर रहेगा, that is 2 3 1 4, C option is the right one. बात करते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन की, the hill range that separate the state of Manipur from the state of Nagaland is known as. वो हिल रेंज जो अस-, अ, मणिपुर को सेपरेट करता है नागालैंड से, that is your Barail, uh, Barail hills. तो ये जो बरेल हिल्स है ना, that is it is the highest in Assam, ये असम में है और ये हाईएस्ट है असम में, ये भी बढ़िया पूछे जाते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन, 9 डिग्री चैनल सेपरेट्स। ठीक है, 9 डिग्री चैनल किसको सेपरेट करता है, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। 9 डिग्री, 10 डेक्कन पैसेज, हमने 10 डिग्री भी पढ़ा हुआ है। ठीक है, सब कुछ मैंने आपको तो बताया है कि 9 डिग्री चैनल किस किस को सेपरेट करता है, that is your Lakshadweep and Minicoy.
ये देखिए हमने ये कवर किया था, आप सभी को याद होगा, याद बार बार दिलाना पड़ता है, ठीक है। तो यही देख सकते हो लक्षद्वीप, मिनिकॉय, फिर मालदीव्स आपका आ गया, ठीक है, नाइन डिग्री चैनल, एट डिग्री चैनल, फिर टेन डिग्री चैनल, ठीक है, डेक्कन पैसेज, ठीक है, आपका ये आ जाता है। ये चीज़ आपको मैंने प्रॉपरली इधर डायग्राम के थ्रू आपको बताया हुआ है और लिखा भी हुआ है। तो ये पीडीएफ जिन्होंने नहीं ली है हमारे TELEGRAM पे अवेलेबल है, आप उधर से ले सकते हो। कंप्लीट आपकी पीडीएफ है फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। The Lakshadweep islands are situated, जो आपके लक्षद्वीप आइलैंड है वो कहाँ पे सिचुएटेड है, कौन से सी में है। देखो आपने ये चीज़ भी याद रखनी है, बड़ी बार ना बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, वो बेसिक क्वेश्चन करके नहीं जाता, ये मैंने बड़ी बार देखा है और इसका रीजन अभी आपको दिखाता हूँ। देखो देखो आज छब्बीस अक्टूबर है, तो मैंने एक क्वेश्चन डाला था, ठीक है, हमारे जे एंड के रिलेटेड, और बच्चों ने क्या आंसर दिया आपको मैं इधर दिखाता हूँ। देखो मैं किसी के बारे में कुछ कहना नहीं चाहता, लेकिन यही है कि हम मुश्किल की ओर ज़्यादा भागते हैं, पिछले वाला सब कुछ छोड़ देते। तो देखो मैंने क्वेश्चन डाला था, when did the instrument of accession of J and K sign on the twenty six October nineteen forty seven. अब मैं आपको दिखाता हूँ आंसर्स क्या आए हैं मेरे पास। आंसर्स आप इधर से देख सकते हो, ठीक है, अराउंड फिफ्टी परसेंट ही सही है। बच्चे यही है कि यही गलती करते हैं कि आसान वाले तो पहले आप भूल ही जाते हो, उनको आप छेड़ते नहीं हो। फिफ्टी नाइन छब्बीस अक्टूबर नाइनटीन फोर्टी एट, सिक्सटी एट, फोर्टी सेवन, देखो फिफ्टी परसेंट भी नहीं है अगर हम बात करें सही आंसर, ठीक है। तो ये चीज़ है कि देखो बेसिक क्वेश्चन था, कोई मुश्किल क्वेश्चन मैंने ये था नहीं, तो यही मैं बता कह रहा हूँ कि हमेशा मुश्किल की ओर भी नहीं भागो, सबसे पहले अपना बेसिक कंसेप्ट भी क्लियर करो, ठीक है। तो बात हो रही है लक्षद्वीप आइलैंड की, आपको पता है ये इंडिया का लोअर पार्ट आ गया, तो इधर हमारे आ जाएंगे अंडमान एंड निकोबार आइलैंड और इधर हमारे आ जाएंगे लक्षद्वीप। तो लक्षद्वीप इस तरफ है, तो इस तरफ हमारा है अरेबियन सी और इस तरफ हमारा है बे ऑफ बंगाल। अगर याद नहीं रहता आपको पता है इधर बंगाल है तो बंगाल के नीचे बे ऑफ बंगाल होगा, ठीक है। तो ये चीज आपने याद रखनी है that Lakshadweep island is in your Arabian Sea. Fourteen question, which of the following statement is correct. कहता है कौन से स्टेटमेंट सही है। Height of the Western Ghat increase from north to south and height of the Eastern Ghat increase from south to north. तो ये दोनों इंफॉर्मेशन सही है, मैं बता दूं, मैंने आपको बताया हुआ है। तो ये बोथ, इसका आंसर आ जाएगा both are the correct one. Fifteenth, the McMahon line is the international border between. तो मैकमोहन लाइन कौन सी इंटरनेशनल बॉर्डर है, किसके बीच में, आपको ये भी पता होना चाहिए, that is your India and China. तो फिफ्टीन का भी आंसर क्या देगा, बी ऑप्शन। आगे बात करते हैं question number sixteen, what is the traditional name of Sahyadri. तो सह्याद्री का ट्रेडिशनल नेम क्या है, that is your Western Ghat. तो सिक्सटीन का आंसर क्या रहेगा, वेस्टर्न घाट, ए ऑप्शन आ जाएगा इसका करेक्ट वन। बात करते हैं seventeen question, consider the following statement. नीचे आपको दो स्टेटमेंट दिए, बतानी है कौन सी सही है और कौन सी गलत। River delta deltas in Eastern Ghat cause discontinuous hill. मैंने आपको बताया था that the Eastern Ghats are discontinuous. क्यों? क्योंकि उधर से रिवर्स बहती है। तो uh, वो जो आपके ईस्टर्न घाट्स आ जाते हैं, they are mainly discontinuous as compare to the Western Ghats, ठीक है, वो थोड़े से बीच बीच में टूटी हुई है, मतलब एक तरह से कॉन्टिन्यू नहीं है। जैसे आपकी आगे ये फिर थोड़ा सा ऐसे थोड़ा थोड़ा गैप है, तो ये डिसकॉन्टिन्यूज है, ठीक है। तो ये एक रीजन आ गया, ये तो सही है। आगे बोलता है Nilgiri hills connect western and eastern Ghat, तो ये भी सही है। तो सेवनटीन का भी आंसर क्या रहेगा, both A and B are the right one. Eighteenth, Anamudi highest peak of Western Ghat, it is in Tamil Nadu. तो इसमें बता दूं सिर्फ और सिर्फ पहली इंफॉर्मेशन ही सही है, वेस्टर्न घाट की सबसे हाईएस्ट पीक अनाईमुडी है, लेकिन ये जो पीक है ये तमिलनाडु में नहीं है, केरला में है, ये चीज आपने याद रखनी है। तो only one is the correct one. 19, the soil containing calcareous deposit is locally known as, तो उसमें जो आपको कैल्केरियस स्ट्रक्चर मिलेंगे that is known as कंकर, ठीक है, सॉइल में। Twentieth question, mountain ranges in the eastern part of India forming its boundary with Myanmar are collectively called as. जो आपकी माउंटेन रेंजेस है ईस्टर्न पार्ट के इंडिया में forming its boundary with the Myanmar, ठीक है, म्यांमार के साथ जो बाउंड्री बनाते हैं are collectively known as, that is your Purvanchal, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि जो हमारे ईस्टर्न साइड पे पूर्व, ठीक है, तभी उन्होंने ये इसको नाम दे दिया पूर्व आंचल, ठीक है। इंडिया की अगर ये बात करें, ठीक है, स्ट्रक्चर आ गया, तो इस साइड जो है आपके आ जाते हैं पूर्व आंचल, आपकी इस तरफ आ जाते हैं। तो यही थे आज के 20 क्वेश्चन। कल हम बात करेंगे नेक्स्ट 20 क्वेश्चन की, तो जो भी इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और साथ में मैं आपको एक और चीज बताना चाहता हूं कि इधर तो हम क्वेश्चंस कर रहे हैं, इधर हमें सिर्फ से और सिर्फ नॉलेज ले रहे हैं, लेकिन एक चीज होती है कि टेस्ट भी करना होता है। Test is the main component for your revision, तो वो आपके मेन कंपोनेंट रहता है जो मेन रोल प्ले करता है, मैं यही कहूंगा। तो यही है कि मैंने आपको बताया कि हमारे ओर से आप तक रुपीज हंड्रेड में मैंने आपको पांच MOCK TEST प्रोवाइड किया है, तो आपको पहला और दूसरा प्रोवाइडेड है। आपने अगर ये असेस करना चाहते हो पर आपको आई बटन पे एक लेक्चर प्रोवाइडेड है, आप उसको देख लीजिए और वैसे वैसे आप एनरोल कर लीजिए। उधर प्रॉपरली आप अपने आप को एनालाइज कीजिए कि आप कहाँ गलतियां कर रहे हो और उस गलती को सुधारिए ताकि आपके एग्जाम में आपसे वो गलती ना हो। तो यही था मेरे एंड से, मेरी ओर से जितनी मेरी एंड से कोशिश हो रही है, मैं कोशिश करूंगा कि आप तक बेस्ट से बेस्ट कंटेंट पहुंचाया जाए और आपकी जो कोशिश है आपकी पार लगवाई जाए। तो गाइस आज का अपना लेक्चर इतने रखते हैं, तो अपने दोस्तों के साथ ये लेक्चर शेयर करना ना भूलेगा, लाइक करना ना भूलेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। तो मिलते हैं कल अपने नए लेक्चर के साथ।